सबसे पहले तो ये समझा देता हूं कि ये thirty nine thousand one twenty three rupees Per month के फिगर पे मैं कैसा पहुंचा। देखो, मैं काफी सारे इलस्ट्रेटर्स को पर्सनली जानता हूं जो पांच हजार या पांच हजार से ऊपर पर पीस, पर art पीस चार्ज करते हैं। वो मिनिमम आठ से दस आर्ट वर्क तो कंप्लीट करते ही हैं। तो अगर मैं मिनिमम आठ को लेके चलूं और अगर पांच हजार पर art पीस अगर उससे कैलकुलेट करें तो वो होता है चालीस हजार रुपए मिनिमम। मैं बात कर रहा हूं उन लोगों की जो प्रोफेशनली इस चीज को काफी सीरियसली कर रहे हैं। चालीस हजार होता है तो मैंने सोचा इस चीज को थोड़ा सा हाइपोथेटिकल करते हुए थोड़ा सा कम कर देते हैं, इसलिए thirty nine thousand one twenty three। समझ गए ना? ये वाला जो वीडियो है ये उन लोगों के लिए है जो illustration में इंटरेस्ट रखते हैं या फिर सीखना चाहते हैं, इस चीज को आगे काम करके ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं। अब उन लोगों के लिए जिनको नहीं पता कि illustration का मतलब क्या होता है, देखो जो भी चीज ना डायग्राम के फॉर्म में होती है, पिक्चर्स के फॉर्म में होती है, डिजाइन के फॉर्म में होती है, जो एक्चुअली में आप खुद बनाते हैं, that is all illustration. अब ये चीज डिजिटल भी हो सकती है या फिर आपके खुद के द्वारा ड्रॉ करी हुई, बनाई हुई। चलो एक बोनस की बात करते हैं। अगर इस वीडियो पे एक हजार लाइक्स होते हैं तो मैं एक ऐसे प्रोफेशनल इलस्ट्रेटर के साथ में एक कॉन्वर्सेशन करने वाला हूं जहां पे वो अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में बताएंगे, लर्निंग्स के बारे में बताएंगे, अर्निंग्स के बारे में बताएंगे और भी ऐसी बहुत सारी चीजों के बारे में बताएंगे जो आपको एज एन इलस्ट्रेटर काफी हेल्प करने वाला है। तो अगर आप चाहते हो वो वीडियो आए तो जल्दी से एक सेकंड निकालो और उस लाइक बटन को अभी के अभी हिट कर दो।
It's not a game. It's a rage thing.
Hello everyone, मैं हूं अखिल Paisa Waisa से। अगर आपको इन चीजों में इतना सा भी इंटरेस्ट है तो आपको अभी के अभी Subscribe कर लेना चाहिए। एंड if in case आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, मैं आपको ऑलरेडी रीजन दे चुका हूं। And if in case you are not following me on Instagram, you can do that as well. अभी कर लो जल्दी से। अब क्योंकि ये वीडियो illustration इलस्ट्रेटर्स के ऊपर है तो सबसे इंपॉर्टेंट पहला सवाल कि भाई ये illustration करके आप पैसा कितना कमा सकते हो, यानी कि how much can you earn as an illustrator. देखो यार, मैं ना यहाँ पे स्पेसिफिकली इंडिया का एग्जांपल लेके बात करने वाला हूं। मैं काफी सारे लोगों को जानता हूं जिन्होंने illustration स्टार्ट किया और वो जो स्टार्टिंग में जैसे उन्होंने पैसा चार्ज करने लगा तो वो पचास रुपए सौ रुपए पर आर्ट वर्क चार्ज करते थे और अपना काम करते थे, उनको मिल जाता था। धीरे धीरे जब उनको एक्सपीरियंस हुआ तो वो दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ रुपए लेने लगे। मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से जो मुझे मेजोरिटी ऑफ the range नजर आती है जो लोग चार्ज करते हैं वो है चार सौ रुपए से लेकर बारह सौ रुपए के बीच में पर आर्ट वर्क, जिसमें लगभग तीस मिनट से लेके पूरा दिन भी लग जाता है ऐसे आर्ट वर्क्स के ऊपर। वहीं पे मैं काफी सारे ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिन्होंने मार्केट को अच्छे से समझा, अच्छे से काम करते हैं, अच्छा सा एक्सपीरियंस है उनके पास में, and they are easily able to earn more than five thousand rupees per art piece. और क्योंकि ये एक आर्ट फॉर्म है, डेफिनेटली इसकी कोई रेंज नहीं होगी, तो मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जो दस हजार, बीस हजार, पचास हजार पर art पीस चार्ज करते हैं, डिपेंडिंग उनके स्टाइल के ऊपर, उनके एक्सपीरियंस के ऊपर, वो कितना मार्केट को समझ पाए हैं, कितनी पकड़ रख पाए हैं उन सभी चीज के ऊपर। वहीं पे अगर हम फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो काफी सारे इलस्ट्रेटर्स ऐसे हैं जो बेसिक art पीस बनाने के लिए पांच डॉलर से लेकर बीस डॉलर के आसपास चार्ज करते हैं, जो लगभग तीस मिनट या पैंतालीस मिनट के आसपास का काम होता है, ताकि वो जल्दी से बना देते हैं, सबमिट कर देते हैं। वहीं पे कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो आवरली चार्ज करते हैं, तो यहाँ पे जो रेंज है प्राइस का वो है दस डॉलर से लेकर लगभग लगभग पच्चीस डॉलर के आसपास। तो अब पैसे वाली बात समझ में आ गई, तो अब ये समझ लेते हैं कि भाई क्या-क्या ऐसे तरीके हैं जो एक्चुअली में एक इलस्ट्रेटर यूज कर सकता है अपने आर्ट फॉर्म से पैसा कमाने के लिए and what are those amazing websites जो आपको हेल्प करती है to make money online as an illustrator. यहां पे जितनी भी वेबसाइट्स के बारे में मैं बात कर रहा हूं उनका मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक्स मेंशन कर दूंगा, just in case I miss it. इतना ध्यान रखना कि अगर आप नाम गूगल करोगे तो आपको वेबसाइट सबसे ऊपर मिल जाएगी, पर 99.99% आपको डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक्स मिल जाएंगे ताकि आप लोगों के लिए चीजें थोड़ी सी और ईजी हो जाएगी। क्लिक करो, ओपन करो एंड स्टार्ट करो। सबसे पहला तरीका मेरे हिसाब से लिस्ट में, मेरी लिस्ट में सबसे ऊपर होता है, वो है कोल्ड ईमेल्स। यानी कि एक illustrator डायरेक्टली लोगों को कांटेक्ट करेगा, उसको अपना काम दिखाएगा, अच्छे से सेल्स पिच देगा, एक प्रपोजल देगा और काम पाने के लिए कोशिश करेगा, क्योंकि इससे बेहतर रेट आपको कहीं नहीं मिल सकता, इससे बेहतर नेटवर्किंग का ऑप्शन आपको कहीं नहीं मिल सकता, इससे बेहतर आपको रेगुलर क्लाइंट्स मिलने की पॉसिबिलिटी इंक्रीज करने वाला तरीका और कोई नहीं है। अब कोल्ड ईमेल्स के ऊपर कुछ वीडियोस मैं पहले कर चुका हूं, आगे कुछ और करने वाला हूं ताकि मैं आपको और डिटेल में और अच्छे तरीके से समझाऊं कि भाई आपको ये चीज कैसे करनी है, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए और कैसे अपने कन्वर्जन के चांसेस को आप इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आपने पुराने वाले कोल्ड ईमेल वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो जाइए चैनल पर जाके सर्च कर लीजिए कोल्ड ईमेल्स, आपको सारे वीडियो वहां पे मिल जाएंगे, वॉच इट। दूसरा तरीका, आप ऑनलाइन गिग्स के ऊपर काम कर सकते हैं on all these freelancing websites, जैसे कि फाइवर है, अपवर्क है, फ्रीलांसर है, ट्रूलांसर है, पीपल पर आवर है, ऐसे बहुत सारी और वेबसाइट्स हैं जहां पे आप अपने आप को जस्ट अनदर फ्रीलांसर लिस्ट करते हुए अपनी सर्विसेज को बेच सकते हैं। मैं जानता हूं यहां पे कंपटीशन काफी तगड़ा वाला है, पर देखो दोस्त, कंपटीशन तो हर जगह पे है और अगर आप कोशिश नहीं करोगे तो of course you are not even fighting with that. तीसरा तरीका, ऑनलाइन गिग्स कर सकते हैं आप नीश स्पेसिफिक वेबसाइट्स के ऊपर, यानी कि illustration स्पेसिफिक ऐसी वेबसाइट्स है जहां पे आप अपने आप के लिए गिग्स ढूंढ सकते हैं, क्लाइंट ढूंढ सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और अपना काम कंप्लीट कर सकते हैं। अगर कुछ पॉपुलर वेबसाइट्स के नाम मैं आपको बताऊं तो है Smashing Magazine, Behance, Dribbble, Hire an Illustrator, 99 Designs, Etsy और भी बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं। अगर आप लोग चाहेंगे तो डेफिनेटली ये पूरी की पूरी लिस्ट आपके साथ मैं बहुत ही जल्दी शेयर कर दूंगा। Let me know in the comment section below. चौथा तरीका जो इलस्ट्रेटर्स यूज कर सकते हैं वो है कमीशन्ड वर्क करके। काफी सारी वेबसाइट है जो आपको कमीशन वर्क ऑफर करती हैं। अब इनमें से होता क्या है पहले ये बता देता हूँ, कमीशन वर्क एक्चुअली में होता क्या है। जब आपको क्लाइंट्स रीच आउट करते हैं, अपनी रिक्वायरमेंट शेयर करते हैं किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर और आप उसी हिसाब से अपना काम करते हैं, सबमिट करते हैं, सबमिट करने के बाद में जब वो अप्रूव होता है आपको पैसा मिल जाता है। That is commission work in simple words. देखो वैसे तो बहुत सारी वेबसाइट्स है, पर अगर कुछ पॉपुलर नाम के बारे में बताऊं तो वो है My Art Brief, Sketch Mob, Art Finder, Etsy, Art Corgi, Artisan Clients और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं। सारे के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, टेंशन मत लेना। पांचवा तरीका जो इलस्ट्रेटर्स यूज कर सकते हैं वो है to sell their art piece, यानी कि अगर डिजिटल काम है आपका तो आप बेच सकते हैं, अगर वो एक मटीरियलिस्टिक फॉर्म में है तो भी आप उसको बेच सकते हैं। टी शर्ट्स हैं, मग्स हैं, मैग्नेट्स हैं, सिर्फ डिजिटल प्रिंट्स हैं या फिर डिजिटल आपको कॉपी किसी को देनी है, वो सभी चीज़ें आप बेच सकते हैं। There are a lot of website जो आपको ये चीज़ करने के लिए ऑप्शन देती हैं। अगर कुछ बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर नाम बताऊं मैं आपको तो वो होंगे Envato Markets, Creative Market, Design Cuts, Art Web, Big Cartel, Artist Shop, Graphic River, Zazzle, Printful और भी बहुत सारे इनमें नाम होंगे। तो यहाँ पे डेफिनेटली 100-200 नाम इंक्लूड करने के लिए पॉसिबल होगा नहीं। पर अगर आप चाहते हो कि और ज़्यादा मैं आपको नाम बताऊं तो let me know in the comment section below. छठा तरीका to earn money as an illustrator is going to be creating an online course. देखो यार, जो फ्यूचर है ना, it's all about e learning. Of course अभी राइट now भी काफ़ी चीज़ें चल रही है उसमें, पर आगे और ज़्यादा ये बढ़ने वाला है। जो भी चीज़ें आपको आती है ऑनलाइन कोर्स बनाओ और लोगों को सिखाओ, सेल that. अब मैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन करना चाहूँगा, do not sell it using the wrong practices, sell it like an actual course, जहाँ पे आपका जो मेन इंटेंशन है वो है सिखाना। गलत तरीके से प्रमोट मत करना, do not promise anything which is actually wrong. And last not the least, number 7, which is participating in the competitions. काफ़ी सारी वेबसाइट्स जो मैंने आपको ऑलरेडी बताई हैं वो टाइम बाय टाइम काफ़ी सारे ऐसे कॉम्पिटिशन्स करती रहती है जहाँ पे वो एनकरेज करना चाहते हैं आर्टिस्ट को। अगर आप एक इलस्ट्रेटर हैं, अगर आपको किसी कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करना है, पार्टिसिपेट करते हैं और अगर आप वो जीत जाते हैं तो वहाँ से काफ़ी सारे फायदों में से पहला फायदा होगा कि आपको प्राइज मनी मिलेगी, काफ़ी सारी जगह पे प्राइज मनी होता है। दूसरा, आपको फ्री का प्रमोशन मिलने वाला है क्योंकि of course you'll be featured at a lot of places. तीसरा, आप अपने पोर्टफोलियो में उसको इंक्लूड कर सकते हैं, शेखी बघाड़ सकते हैं। मतलब एक्चुअली में आपके लिए वो एक प्राउड मोमेंट है जो आपके अचीवमेंट्स में इंक्लूड होगा, which is definitely going to help you in increasing your rates later on, या फिर क्लाइंट्स को आगे इंप्रेस करने के लिए। चौथी चीज ऑफ कोर्स यार, आपको ना काफी अच्छा मोटिवेटेड फील होगा कि भाई मेरा काम इतना अमेजिंग है and this is a kind of recognition which I am actually getting. देखो वैसे तो मैंने आपको ये 7 ब्रॉड तरीके बता दिए, पर इनके अलावा एंडलेस अपॉर्चुनिटीज हैं आपके दिमाग के हिसाब से, आपकी स्मार्टनेस के हिसाब से आप मल्टीपल तरीके यूज करके ऑनलाइन पैसा कमा सकते हैं एज एन इलस्ट्रेटर। अगर आप लोगों को कुछ भी क्वेश्चन होता है तो you can always ask me in the comment section below. अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो जाने के पहले लाइक जरूर कर देना, ताकि हमारा जो पार्ट 2 है इसी वीडियो का, जहां पे हम किसी एक्सपर्ट इलस्ट्रेटर के साथ में कॉन्वर्सेशन करने वाले हैं, लाइक कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को, because why not, it should be helpful to a lot of other people who are interested in illustration. And last not the least, subscribe कर लेना चैनल को, क्योंकि जिंदगी में Paisa Waisa बहुत आएगा, उसके लिए आपको मेरा साथ जरूरी है। उस साथ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.